Welcome back to the another video. अब ये बुक क्या है, ये case क्या है, इसके बारे में मैं पहले ही अपने पिछले दो पार्ट में बता चुका हूँ। तो सबसे पहले तुम लोगों को वो दो पार्ट देखने हैं, दस और आठ मिनट के वो दोनों पार्ट हैं। और मैं दिल से चाहता हूँ कि हर हिंदू को ये case के बारे में पता होना चाहिए, मनुस्मृति पर बवाल क्यों हुआ था, वो case कौन जीता था और ये बुक क्या है। और शुरू करने से पहले बता देता हूँ, मैं इसके अलग अलग पार्ट इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम लोग कॉन्टेक्स्ट से इस मैटर को समझो कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो अब चलो शुरू करते हैं। विदेशों में Maharishi Manu की प्रतिष्ठा। मनु की प्रतिष्ठा, गरिमा और महिमा का प्रभाव एवं प्रसार विदेशों में भारत से भी कम नहीं रहा। ब्रिटेन, अमेरिका, जर्मनी में प्रकाशित इंसाइक्लोपीडिया में मनु को मानव जाति का आदि पुरुष, आदि धर्मशास्त्रकार, आदि विधि प्रणेता, आदि न्यायशास्त्र और आदि समाज व्यापक वर्णित किया है। मनु के मंतव्यों का समर्थन करते हुए पुस्तकों में मैक्स मूलर ने अपनी पुस्तकों में मैक्स मूलर ने, ए ए मैकडोल ने, ए बी कीथ ने, पी थॉमस ने, लुइस एरन ने आदि जो वेस्टर्न लेखक हैं उन्होंने मनुस्मृति को धर्मशास्त्र के साथ साथ एक लॉ बुक भी माना है। उसके विद्वानों का सार्वभौम, सार्वजनिक तथा सबके लिए कल्याणकारी बताया है। भारतीय supremecourt के तत्कालीन जज सर विलियम जोन्स ने तो भारतीय विवादों के निर्णय में मनुस्मृति की अपहारिता को देखकर संस्कृत सीखी और मनुस्मृति को पढ़कर उसका संपादक भी किया। जर्मनी के प्रसिद्ध दार्शनिक फ्रेडरिच नीत्शे ने तो यहाँ तक कहा कि मनुस्मृति बाइबल से उत्तम ग्रंथ है, बल्कि उससे बाइबल की तुलना करना ही पाप है। अमेरिका से प्रकाशित encyclopedia of the social sciences, Cambridge history of India, Keithridge history of Sanskrit literature, Bharat Ratna P V Kane रचित धर्मशास्त्र का इतिहास, डॉक्टर सत्यकेतु रचित दक्षिण पूर्वी और दक्षिण एशिया में भारतीय संस्कृति और आदि पुस्तकों में विदेशों में मनुस्मृति के प्रभाव और प्रसार का जो विवरण दिया गया है उसे पढ़कर प्रत्येक भारतीय अपनी अतीत पर गर्व कर सकता है। बाली द्वीप, Burma, Philippine, Thailand, Champa bracket में दक्षिण वियतनाम, कंबोडिया, इंडोनेशिया, गलेशिया और श्रीलंका, नेपाल आदि देशों से प्राप्त शिलालेख और उनके प्राचीन इतिहास से ज्ञात होता है कि वहां प्रमुखतः मनु के धर्मशास्त्र पर आधारित कर्मानुसार वर्ण व्यवस्था रही है। मनु के विधानों को सर्वोच्च महत्व दिया जाता था और उन्हीं के अनुसार न्याय होता था। शिलालेखों में मनुस्मृति के अनेक श्लोक उत्कीर्ण पाए गए हैं। राजा लोग स्वयं को मनु का अनुयायी अथवा मनु मार्गगामी कहने में गर्व अनुभव करते थे और मनु की उपाधि धारण करने में स्वयं को गौरवान्वित मानते थे। चंपा ब्रैकेट में दक्षिण वियतनाम में प्राप्त एक अभिलेख के अनुसार राजा जय इंद्र वर्मदेव मनु मार्ग का अनुसरण करने वाले थे। कंबोडिया के राजा उदयवीर वर्मा के संदोक काकथोम से प्राप्त अभिलेख में मानव नीतिसार ग्रंथ का उल्लेख है, जो मनुस्मृति पर आधारित था। प्रस्त कोम्पन से प्राप्त राजा यशोवर्मा के अभिलेख में मनुस्मृति का श्लोक उद्धत मिलता है। राजा जयवर्मा के अभिलेख में मनु संहिता के विशेषज्ञ एक मंत्र का उल्लेख है। बालीद्वीप में आज भी मनु व्यवस्था है। उक्त देशों की आचार संहिताएं संविधान मनुस्मृति पर ही आधारित थे और बहुत कुछ अभी भी है। फिलीपीन के निवासी मानते हैं कि उनकी आचार संहिता के निर्माण में मनु और लाओत्सो की स्मृति का प्रमुख योगदान है। इसी कारण वहाँ की विधानसभा के द्वारा इन पर दोनों की मूर्तियां स्थापित की गई है। हम मनु को कितना ही विरोध कर लें, चाहे कितनी ही निंदा कर लें, मनु का हमसे जो संबंध बन चुका है वह आज तक इतिहास और यह समाज रहेगा, तब तक मिटा नहीं सकता। आदि वंश प्रवर्तक होने के कारण मनु को कभी त्यागा ना जा सकता है, ना भुलाया जा सकता है। भारतीय इतिहास और समाज को मनु को अपना आदि पुरुष मानता है। सभी मनुष्य मनु की संतान है। इसी कारण आदमी के वाचन जितने भी नाम हैं वे मनु शब्द से बने हैं, जैसे मनुष्य, मनुज, मानव, मानुष आदि। इसलिए निरुक्तकार ने इसकी व्युत्पत्ति करते हुए कहा है, मनो अत्पत्य मनुष्य, अर्थात मनु की संतान होने से हमें मनुष्य कहा जाता है। ब्राह्मण ग्रंथों में भी पानव्या रजा कहकर इसी तथ्य को प्रस्तुत किया गया है। यूरोपियन विद्वानों ने भाषा विज्ञान के आधार पर यह सिद्ध कर दिया कि कभी यूरोप, ईरान और भारतीय उपमहाद्वीप निवासी एक ही परिवार के सदस्य थे। इन सब की भाषाओं में मनुवाचन जो शब्द प्रचलित है वह मूल मनुमूलक शब्दों के अपभ्रंश हैं, जैसे ग्रीक और लैटिन में माइनोस, जर्मनी में मन, स्पेनिश में मन्ना, अंग्रेजी तथा उसकी बोलियों में मेन, मैनिस, मनुस, मनेस, मनीष आदि, ईरानी फारसी में नुहू और ब्रैकेट में मनुस के स ह को और लोप होकर कहा जाता है। इन देशों के ऐतिहासिक उल्लेखों से इस तथ्य की पुष्टि हो जाती है। ईरानवासी आज भी स्वयं को आर्यवंशी मानते हैं और अपना मूल उद्गम आर्यों के सप्त सिंधु देश से मानते हैं। कंबोडिया के निवासी स्वयं को मनु की संतान कहते हैं। थाईलैंड के निवासी स्वयं को सूर्यवंशी राम के वंशज मानते हैं और राम और कृष्ण दोनों को ही मनु की वंश परंपरा में आते हैं। इस विवरण को पढ़कर हम कह सकते हैं कि अतीत में एक धर्मशास्त्रकार और विधिदाता यानी कि लॉ गिवर के रूप में Maharishi Manu को जो प्रतिष्ठा और महत्व मिला है वह किसी अन्य को नहीं मिला। मनु और मनुस्मृति पर आक्षेप। आइए अब मनु की मनुस्मृति पर लगाए जाने वाले आक्षेपों पर विचार कर लें। मुख्य रूप से उन्हें तीन भागों में बांटा जा सकता है। मनु ने जन्म पर आधारित जाति पाति व्यवस्था का निर्माण किया है। दूसरा, उस व्यवस्था में मनु ने शूद्रों अर्थात दलितों के लिए पक्षपात पूर्वक एवं अमानवीय विधान किए हैं, जबकि सवर्ण विशेषत्व ब्राह्मणों को विशेष अधिकार प्रदान किए हैं। इस प्रकार मनु शूद्र विरोधी थे। तीसरा, मनु स्त्री विरोधी थे। उन्होंने स्त्रियों को पुरुषों के समान अधिकार नहीं दिए। मनु ने स्त्रियों की निंदा की है।
इन तीनों आक्षेपों के समाधान के लिए ब्रह्म प्रमाणों और मतों की अपेक्षा अंत साक्ष्य है, अधिक प्रमाणित रहेंगे। अतः यहाँ मनुस्मृति के अंत साक्ष्यों के आधार पर निष्कर्ष प्रस्तुत किए जाते हैं। पहला, मनु की वर्ण व्यवस्था का वास्तविक स्वरूप। मनु की वर्ण व्यवस्था गुण कर्म योग्यता पर आधारित और वेद मूलक है। मनुस्मृति में वर्णित गुण कर्म योग्यता पर आधारित वर्ण व्यवस्था वेद मूलक है। यह मूलतः तीन वेदों ऋग, यहाँ पे ये संख्या लिखी हुई है, यजुर्वेद, अथर्ववेद, यहाँ पर ये संख्या लिखी हुई है, में पाई जाती है। मनु वेदों को धर्म में प्रमाण परम प्रमाण मानते थे, अतः उन्होंने वर्ण व्यवस्था को धर्म मूलक व्यवस्था मानकर उसे वेदों से ग्रहण करके अपने शासन में क्रियान्वित किया तथा धर्मशास्त्र के द्वारा प्रचारित एवं प्रसारित किया। दूसरा, वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था में अंतर और परस्पर विरोध। मनु की वैदिक वर्ण व्यवस्था गुण कर्म पर योग्यता पर आधारित थी, जन्म पर आधारित नहीं थी। यह समझ लेना आवश्यक है कि वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था परस्पर विरोधी व्यवसाय हैं, विरोधी व्यवस्थाएं हैं। एक की उपस्थिति में दूसरी नहीं टिक सकती। इनके अंतर्निहित अर्थभेद को समझकर इनके मौलिक अंतर को आसानी से समझा जा सकता है। वर्ण व्यवस्था में वर्ण प्रमुख है, जाति व्यवस्था में जाति अर्थात जन्म प्रमुख है। जिन्होंने इनका समर्थन में प्रयोग किया है उन्होंने स्वयं को और पाठकों को भ्रांत कर दिया है। वर्ण शब्द वर्ण वर्ते धातु से बना है, जिसका अर्थ है जिसको वर्ण किया जा सके। वह समुदाय निरुक्त में आचार्य यास्क ने इस अर्थ का इस प्रकार स्पष्ट किया है। यहाँ पर ये वर्णवत स्पष्ट किया है। अब ये पार्ट हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगले पार्ट में इन्होंने Dr Ambedkar साहब और मनु, इन दोनों में जो मतलब प्रॉब्लम थी उसके बारे में भी लिखा है और एग्जाम्पल के साथ बताया, प्रूफ के साथ बताया, तो वो चीज़ भी हम पढ़ेंगे लेकिन अगले पार्ट में, Dr Ambedkar और मनु। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और वो दो पिछले पार्ट भी देख लेना। इतना मिलते हैं अगली वीडियो में।